जय सिया राम। पंडित अनिल पांडे जी द्वारा प्रदत्त साप्ताहिक राशिफल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। 11 दिसंबर से 17 दिसंबर 2023 अर्थात विक्रम संवत 2080 शक संवत 1945 के अगहन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी से अगहन मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तक के सप्ताह के साप्ताहिक राशिफल और विभिन्न योग, व्रत, त्यौहार आज के बारे में जानते हैं। इस सप्ताह 11 दिसंबर को ग्यारह बजकर उनतीस मिनट दिन से रात अंत तक, 16 दिसंबर को नौ बजकर चौदह मिनट दिन से रात अंत तक अर्थात सर्वथा सिद्ध योग रहेगा। रात अंत का अर्थ अगले दिन के सूर्योदय के समय तक रहता है। इस सप्ताह 11 दिसंबर को शिव चतुर्दशी व्रत, 15 दिसंबर को सरदार पटेल की पुण्यतिथि, शुभ मुहूर्त में विवाह मुहूर्त 13 दिसंबर से 15 दिसंबर तक, अन्नप्राशन का मुहूर्त 15 दिसंबर को और व्यापार का मुहूर्त 15 दिसंबर को है। इस सप्ताह चंद्रमा प्रारंभ में वृश्चिक राशि का रहेगा। 13 दिसंबर को ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट से धनु राशि में प्रवेश करेगा। 15 दिसंबर को चार बजकर सात मिनट शाम से मकर राशि का हो जाएगा। 17 दिसंबर को सात बजकर एक मिनट रात से कुंभ राशि में गोचर रहेगा। सूर्य प्रारंभ में वृश्चिक राशि में रहेगा। 16 दिसंबर को एक बजकर बीस मिनट से धनु राशि में प्रवेश करेगा। बुध प्रारंभ से धनु राशि में रहेगा और 13 तारीख को एक बजकर पचास मिनट रात को वक्री हो जाएगा। मंगल ग्रह पूरे सप्ताह वृश्चिक राशि में, वक्री गुरु में पूरे सप्ताह मेष में राशि में, शनि पूरे सप्ताह कुंभ राशि में, शुक्र तुला में और राहु मीन राशि में गोचर करेंगे। आइए अब हम राशियों के बारे में जानते हैं। सर्वे सर्वप्रथम मेष राशि। मेष राशि के अविवाहित जातकों के लिए यह सप्ताह उत्तम रहेगा। आपको विवाह हेतु अच्छे संदर्भ प्राप्त होंगे। विवाह हेतु अच्छे प्रस्ताव भी आएंगे। प्रेम संबंधों में वृद्धि होगी। भाग्य सामान्य रहेगा। धन आने की आशा की जा सकती है। दुर्घटनाओं से बचने का प्रयास करें। पिताजी का स्वास्थ्य सामान्य रहेगा। माताजी को थोड़ी परेशानी हो सकती है। इस सप्ताह आपके लिए 16 और 17 दिसंबर उत्तम रहेगा। 16 और 17 दिसंबर को आपके अधिकांश कार्य सफल होंगे। आपको 11 और 12 दिसंबर को दुर्घटनाओं से सावधान रहना चाहिए। इस सप्ताह आपको चाहिए कि आप काले कुत्ते को रोटी खिलाएं। सप्ताह का शुभ दिन रविवार है। वृष राशि, इस सप्ताह आपका और आपके जीवन साथी का स्वास्थ्य ठीक रहेगा। व्यापार उत्तम चलेगा। भाग्य आपका साथ देगा। कार्यालय में आपकी प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। कचहरी के कार्यों में सफलता मिल सकती है। धन आने की मात्रा में कमी आएगी। इस सप्ताह आपको अपने संतान से सहयोग प्राप्त होगा। अगर आप सावधान रहेंगे तो 11, 12 और 13 दिसंबर को 12 बजे दोपहर तक आपको कई कार्य सफल हो जाएंगे। 13, 14 और 15 को आपको सावधान रहकर कोई कार्य करना चाहिए। सप्ताह आपको चाहिए कि आप भगवान शिव का प्रतिदिन अभिषेक करें। सप्ताह का शुभ दिन शनिवार है। मिथुन राशि, इस सप्ताह आपका और आपके जीवन साथी का स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। माताजी और पिताजी का स्वास्थ्य खराब हो सकता है। जनता आपके प्रतिष्ठा में कमी आएगी। आपको आपकी संतान से सहयोग प्राप्त नहीं होगा। धन आने की उम्मीद है। 11, 12 और 14 की दोपहर तक आपके शत्रुओं की संख्या में कमी होगी। भाग्य आपका साथ देगा। भाई बहनों के साथ संबंध खराब हो सकते हैं। इस सप्ताह आपके लिए 13, 14 और 15 तारीख फलदायक है। आपके कई कार्य इन तारीखों में संपन्न हो सकते हैं। आपको 16 और 17 तारीख को सावधान रहना चाहिए। इस सप्ताह आपको चाहिए कि आप प्रतिदिन रुद्राष्टक का पाठ करें। सप्ताह का शुभ दिन बुधवार है। कर्क राशि, कर्क राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह बहुत अच्छा और कुछ बुरा फल देने वाला है। आपका और आपके जीवन साथी का स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। कार्यालय में आपकी प्रतिष्ठा में कमी आएगी। माता और पिताजी को तकलीफ हो सकती है। भाग्य आपका साथ नहीं देगा। भाई बहनों से भी उत्तम सहयोग प्राप्त नहीं होगा। संतान का सहयोग भी आपको इस सप्ताह प्राप्त नहीं हो पाएगा। इस सप्ताह आपको चाहिए कि आप प्रतिदिन रुद्राष्टक का पाठ करें। साथ ही भगवान शिव का प्रतिदिन दूध और जल से अभिषेक करें। 16 और 17 दिसंबर को आपके लिए अधिकांश कार्य सफल रहेंगे। 13 और 14 को और 15 दिसंबर को आपको सावधान रहकर कार्य करना चाहिए। 11, 12 और 13 दिसंबर को आपकी संतान को कष्ट हो सकता है। सप्ताह का शुभ दिन रविवार है। सिंह राशि, सिंह राशि के जातकों के जीवन साथी का स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। जातकों को नस की कोई समस्या हो सकती है। जातकों के गर्दन या कमर में दर्द हो सकता है। भाई बहनों के साथ संबंध खराब हो सकते हैं। धन आने की संभावना है। पिताजी का स्वास्थ्य ठीक रहेगा। माताजी का स्वास्थ्य खराब हो सकता है। भाग्य से आपको कोई विशेष मदद नहीं मिलेगी। इस सप्ताह आपको पूरे सप्ताह सावधान रहकर कार्य करना चाहिए। माताजी का स्वास्थ्य खराब हो सकता है। संतान से कोई विशेष सहयोग आपको प्राप्त नहीं होगा। आपको चाहिए कि आप इस सप्ताह गाय को हरा चारा खिलाएं। सप्ताह का शुभ दिन बृहस्पतिवार है। कन्या राशि, इस सप्ताह आपको धन की अच्छी प्राप्ति हो सकती है। भाई बहनों के साथ संबंध खराब रहेंगे। आपका स्वास्थ्य थोड़ा खराब हो सकता है। विवाह के अच्छे प्रस्ताव आ सकते हैं। प्रेम संबंधों में वृद्धि होगी। आपके और आपके जीवन साथी के स्वास्थ्य में थोड़ी गड़बड़ी हो सकती है। भाग्य से आपको विशेष लाभ नहीं मिलेगा। शत्रु शांत रहेंगे। सप्ताह आपके लिए 13, 14 और 15 तारीख उत्तम है।
इन तीनों तारीखों में आप जो भी काम करेंगे उनमें आपको सफलता मिलेगी, उम्मीद बहुत ज़्यादा रहेगी। इस सप्ताह आपके भाई या बहन को 11, 12 और 13 तारीख से कुछ लाभ हो सकता है। इस सप्ताह आपको चाहिए कि आप प्रतिदिन मंदिर में जाकर गरीबों के बीच में चावल का दान दें। सप्ताह का शुभ दिन बुधवार है। तुला राशि, स्वास्थ्य की दृष्टि से यह सप्ताह आपका अति उत्तम रहेगा। प्रेम संबंध में थोड़ी कमी आएगी। जीवन साथी का स्वास्थ्य खराब हो सकता है। भरपूर धन आने की उम्मीद है। आपको अपनी संतान से लाभ प्राप्त होने की उम्मीद है। शत्रु दबे रहेंगे। कार्यालय में आपका विवाद हो सकता है। कार्यालय कृपया इससे सावधान रहें। पिताजी का स्वास्थ्य थोड़ा खराब हो सकता है। माताजी का स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। खर्चों में बढ़ने की उम्मीद है। भाई बहन के साथ संबंध ठीक नहीं रह पाएंगे। इस सप्ताह आपके लिए 16 और 17 दिसंबर लाभदायक है। सप्ताह के बाकी दिन ठीक ठाक हैं। 11, 12 और 13 तारीख को धन आने की उम्मीद है। इस सप्ताह आपको चाहिए कि आप घर की बनी पहली रोटी गौ माता को दें। सप्ताह का शुभ दिन शनिवार है। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि के जातकों का स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। कचहरी के कार्यों में विजय मिल सकती है। धन आने की मात्रा में कमी आएगी। माता जी का स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। जनता में आपकी प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। जीवन साथी का स्वास्थ्य खराब हो सकता है। संतान को आपको कोई सहयोग प्राप्त नहीं होगा। भाग्य आपका कम साथ देगा। गलत रास्ते से थोड़ा बहुत धन आ सकता है। आपके पेट में पीड़ा हो सकती है। सप्ताह आपके लिए सभी दिन ठीक ठाक हैं। अगर आप बीमार हैं तो इस सप्ताह में प्रारंभ में आप ठीक हो, होने लगेंगे। भाई बहनों के साथ सामान्य संबंध रहेंगे। सप्ताह आपको चाहिए कि आप प्रतिदिन रुद्राष्टक का पाठ करें। सप्ताह का शुभ दिन बृहस्पतिवार है। धनु राशि, इस सप्ताह आपका स्वास्थ्य खराब हो सकता है। कचहरी के कार्यों में सफलता की पूरी उम्मीद है। शत्रु दबे रहेंगे। अगर आप प्रयास करेंगे तो वे समाप्त भी हो सकते हैं। धन भरपूर आएगा। भाई बहनों से लाभ प्राप्त होगा। भाई बहनों के साथ संबंध अच्छे रहेंगे। संतान से आपको कोई सहयोग प्राप्त नहीं होगा। कार्यालय में आपकी प्रतिष्ठा सामान्य रहेगी। भाग्य सामान्य रूप से आपका साथ देगा। इस सप्ताह आपके लिए 13, 14 और 15 तारीख महत्वपूर्ण है। ये तारीखें, तीनों तारीखें आपके लिए फलदायक हैं। 11 और 12 और 13 तारीख को अगर आपके ऊपर बैंक का कर्ज है तो उसमें आपको रियायत मिल सकती है। इस सप्ताह आपको चाहिए कि आप प्रतिदिन राम रक्षा स्तोत्र का जाप करें। सप्ताह का शुभ दिन बृहस्पतिवार है। मकर राशि, इस सप्ताह आपके पास धन आने की पूरी उम्मीद है। कचहरी के कार्यों में आप इस सप्ताह कोई रिस्क ना लें। भाई बहनों के साथ सामान्य रूप से संबंध ठीक रहेंगे। किसी एक भाई या बहन से आपके संबंध तनावपूर्ण हो सकते हैं। आप किसी दूर स्थान की यात्रा कर सकते हैं। कार्यालय में आपकी प्रतिष्ठा में काफ़ी वृद्धि होगी। पिताजी का स्वास्थ्य ठीक रहेगा, परंतु माताजी के स्वास्थ्य में गिरावट आ सकती है। जनता में आपकी प्रतिष्ठा में कमी हो सकती है। पुत्र से आपको कोई विशेष फायदा नहीं होगा। इस सप्ताह आपके लिए 16 और 17 तारीख उत्तम है। 13, 14 और 15 तारीख को आपको संभल कर रहना चाहिए। 11 और 12 और 13 तारीख को आपके पास धन आ सकता है। इस सप्ताह आपको चाहिए कि आप विष्णु सहस्त्र नाम का जाप करें। सप्ताह का शुभ दिन शनिवार है। कुंभ राशि, इस सप्ताह भाग्य आपका भरपूर साथ देगा। आपका स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। कार्यालय में आपकी प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। भाई बहनों के साथ तनाव हो सकता है। खून संबंधी कोई विकार आपको हो सकता है। आपके संतान का इस सप्ताह कुछ नुकसान हो सकता है। धन आने की मात्रा में कमी होगी। आपका अपने अधिकारियों के साथ व्यर्थ का वार्तालाप हो सकता है। इस सप्ताह आपके लिए सभी दिन सतर्क रहने लायक हैं। 11, 12 और 13 तारीख को आपको अपने कार्यालय में कुछ उत्तम प्राप्ति हो सकती है। आपको 16 और 17 तारीख को कोई भी कार्य करने के प्रति विशेष सतर्कता बरतनी चाहिए। आपको चाहिए कि आप इस सप्ताह गाय को हरा चारा खिलाएं। सप्ताह का शुभ दिन शुक्रवार है। मीन राशि, इस सप्ताह भाग्य आपका भरपूर साथ देगा। शत्रुओं से आपको सतर्क रहना चाहिए। धन की प्राप्ति हो सकती है। कचहरी के कार्यों में सफलता मिलेगी, संभावना 50% है। गलत रास्ते से धन आपके पास आ सकता है। आपका और आपके जीवन साथी से किसी एक का स्वास्थ्य ठीक नहीं रहेगा। पिताजी के स्वास्थ्य में थोड़ी खराबी आ सकती है। माताजी का स्वास्थ्य भी थोड़ा खराब हो सकता है। इनको रक्त संबंधी कोई बीमारी हो सकती है। इस सप्ताह आपके लिए 13, 14 और 15 तारीख फलदायक है, लाभदायक है। 11, 12 और 13 तारीख को आपका भाग्य विशेष रूप से आपकी मदद करेगा। इस सप्ताह आपको चाहिए कि आप गणेश अथर्व शीर्ष का प्रतिदिन पाठ करें। सप्ताह का शुभ दिन बृहस्पतिवार।